डियर स्टूडेंट, आज हम इस वीडियो में बच्चों के द्वारा दैनिक दिनचर्या में जो गतिविधियाँ की जाती हैं, उनको English और हिंदी में बताएँगे। सबसे पहले एक बच्चे के द्वारा दोनों हथेलियों को आपस में मिला करके इस प्रकार के ये गतिविधि, जिसे ताली बजाना कहा जाता है, जिसे English में क्लैप के नाम से जानते हैं और हिंदी का अर्थ होता है ताली बजाना। ये एक बच्चा रस्सी पर बार बार उछल कूद कर रहा है। ये आज उसके हाथ में रस्सी ली हुई है, जिसे English में जंप कहते हैं J U M P jump और जंप का अर्थ होता है कूदना। नेक्स्ट गतिविधि के बारे में बताते हैं। ये एक बच्चा ज़ोर ज़ोर से दांत निकाल करके हंस रहा है, जिसे English में हंसना को लाफ कहते हैं L A U G S laugh मतलब हंसना होता है। इसी प्रकार ये एक बच्चा फुटपाथ पर बहुत तेज गति से दौड़ रहा है तो इस प्रकार दौड़ना को English में रन कहते हैं R U N run run का अर्थ होता है दौड़ना। नेक्स्ट, ये एक बच्चा आपको दिखाई दे रहा है, ये ऊपर गेंद है, ऊपर क्या है, ये गेंद है और ये अपने हाथों से पकड़ रहा है। इस प्रकार की गतिविधि को पकड़ना कहा जाता है और English में कैच कहते हैं C A T C H catch catch मतलब पकड़ना कहा जाता है। इसी प्रकार ये एक लड़का और लड़की फर्श पर अपनी धुन में डांस कर रहे हैं और जिसे English में डांस कहते हैं, नाच रहे हैं और D A N C E dance मतलब नाचना होता है। ये एक बच्चा ज़मीन से हल्का सा पैर ऊपर उठा करके खड़ा है, जिसे स्टम्प फिट कहते हैं, स्टम्प फिट कहा जाता है। इसी प्रकार ये एक बच्चा एक पत्थर को लेकर के रस्सी के सहारे अपनी तरफ़ खींच रहा है ज़मीन पर, तो इसे पुल कहा जाता है, P U double L pull pull का अर्थ होता है खींचना। नेक्स्ट गतिविधि, देखिए ये एक बच्चा दीवार है और दीवार पर अपने हाथों को इसकी तरफ़ बल लगा रहा है, जिसे धक्का लगाना कहते हैं। धक्का लगाना को English में पुश कहा जाता है, पी यू एच एच। ये एक बच्चा कुर्सी पर बैठा था, अब ये खड़ा हो गया है, जिसे English में स्टैंड अप कहा जाता है। खड़ा होना का मतलब स्टैंड अप होता है और किसी वस्तु पर धक्का लगाना उसे पुश कहा जाता है।
ये लड़का कुर्सी पर नीचे बैठ रहा है कुर्सी के ऊपर, जिसे English में सिट डाउन कहते हैं। सिट डाउन मतलब होता है बैठ जाना। तो आपने इस वीडियो में बहुत सारी गतिविधि जो बच्चों के द्वारा दैनिक दिनचर्या में की जाती है, सीख ली है। इस प्रकार की वीडियो प्राप्त करने के लिए हमारे YouTube channel को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करना। धन्यवाद।